दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं sabutdana ki supar testy khichdi. नवरात्रि व्रत में खाई जाती है sabutdana ki khichdi. नवरात्रि का व्रत रखने वाले लोगों की सबसे बड़ी परेशानी ये रहती है कि उन्हें यह समझ नहीं आता कि व्रत के दौरान क्या खाया जाए और क्या नहीं। ऐसे इसलिए होता है क्योंकि व्रत के दौरान फलाहारी खाने का विकल्प बहुत कम मौजूद होता है। इन कुछ विकल्पों में sabutdana ki khichdi एक ऐसा फलाहारी खाना है जिसे व्रत नवरात्रि के दौरान व्रत करने वाले लोगों के बहुत पसंद आता है। अगर आप भी इस साल नवरात्रि का व्रत करने वाली हैं और falahari recipe खोज रही हैं तो इस वीडियो में sabutdana ki khichdi बनाने की सबसे आसान रेसिपी दी जा रही है। तो आइए जानते हैं आज की रेसिपी और इसका बनाने का तरीका क्या है। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले 150 ग्राम साबूदाना लेकर इसे पानी में धोकर और एक घंटे के लिए भिगो दे। और अब आप देख सकते हैं ये सूखा साबूदाना है, ये कितना बारीक है। और जो मैंने एक घंटा पहले भिगोया था उसको देखिए आप कितना मोटा-मोटा फूल कर हो गया है। साबूदाना जब एक डेढ़ घंटा भीग जाए तो उसके बाद ये फूल कर बहुत ही ज़्यादा बड़ा-बड़ा हो जाता है। तो साबूदाना जब एक घंटा भिगो ले तो उसके बाद जो है साबूदाने का पानी निकाले और आलू को छील कर एक मीडियम साइज का आलू को बारीक कट करके रख ले। अब इधर गैस के ऊपर कढ़ाई रखें, कढ़ाई में यहाँ घी या तेल डालें। आप अपनी पसंद से देसी घी या फिर तेल जो भी आप खाना चाहते हैं डाल सकते हैं। फिर अब इसके अंदर जब तेल गर्म हो जाए तो आलू को उठाए हाथों से और तेल के अंदर डाले। कटोरी एकदम ना पलटे क्योंकि आलू जब धोते हैं तो कटोरी या बर्तन के अंदर नीचे पानी रह जाता है। तो पानी बचाकर आलू को डालकर यहाँ पर सुनहरा भूरा कलर होने तक भून ले। जब आलू का कलर सुनहरी भूरा हो जाए तो तेल को बचाते हुए आलू को निकाल कर एक प्लेट में कर ले। इसके बाद जो तेल कढ़ाई में बचा है उसी तेल के अंदर आधा चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग डालकर जीरे को भून ले। जब जीरा भुन जाए तो इसमें दो हरी मिर्ची बारीक कट करके डाले, साथ में ही एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डालकर इसे भी भून ले। जब ये भुन जाए तो इसके अंदर डाले एक चम्मच बड़ा भर के मूंगफली की गिरी। आप चाहें ये रेड वाली मूंगफली गिरी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर छिलका उतरी हुई सफ़ेद वाली मूंगफली डाली है। जब ये ब्राउन हो जाए तो इसके अंदर भीगा हुआ साबूदाना डाले और साथ में ही एक चम्मच काली मिर्ची पाउडर डालकर इसको अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर ले।
इसके बाद इसमें बड़े दो चम्मच भर के पानी के डालें। मैं कप से माप कर डाल रही हूँ। एक कप में एक बड़ा चम्मच पानी आराम से आ जाता है। फिर पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर ले, मिक्स कर ले और ध्यान रहे गैस को एकदम धीमा रखें। धीमे आंच पर ही हमें इसे पकाकर तैयार करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे ढक्कन से ढक दे और छः से सात मिनट के लिए इसे धीमी आंच पर पका ले। जब छः से सात मिनट हो जाए तो इसको आप देखिए, यहाँ साबूदाना अगर एकदम सॉफ्ट मुलायम हो चुका है तो यहाँ पर पक्के तैयार हो गई। लेकिन आप देख सकते हैं अंदर अभी इसके अंदर कच्चापन है, तो इसमें एक कप पानी और डालकर इसे चला दे। और अगर आपको इसमें नमक का टेस्ट चाहिए तो सादा नमक बिल्कुल भी ना डालें और इसमें आप यहाँ सेंधा नमक डालकर स्वाद अनुसार मिक्स कर ले। और फिर इसे यहाँ पर ढक्कन से ढककर एक डेढ़ मिनट के लिए और पका ले ताकि जो साबूदाना कच्चापन है सारा चला जाए और खिचड़ी बनकर तैयार हो जाए। जब धीमी आंच पर हमने पूरी खिचड़ी बनाकर तैयार की है। जब एक डेढ़ मिनट हो जाए तो उसके बाद इसे देखें कि साबूदाना एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसमें फ्राई किए हुए आलू डालें, साथ में ही इसमें हरा धनिया पत्ता भी डालें और इसे यहाँ अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद इसे यहाँ गैस को बंद कर दे और फिर इसे ढककर एक से दो मिनट के लिए रख दे। जैसे दम देते हैं ना चावल में, बिल्कुल ठीक उसी तरह इसमें भी दम लगा ले। अब इसे नीचे उतार ले और परोसे। ये सुपर टेस्टी साबूदाने की खिचड़ी बनकर तैयार है। इसे बिना व्रत वाला भी बनाकर खा सकता है। ये इतनी स्वादिष्ट लगती है जो एक बार खा ले तो चावल की खिचड़ी खाना भूल जाएंगे। तो I hope दोस्तों आपको मेरी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके लिए ऐसी और मज़ेदार रेसिपी लेकर आते रहे। अगर आपकी कोई भी पसंदीदा ऐसी रेसिपी है तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं, तो ताकि आपके लिए आपकी पसंदीदा रेसिपी हम अपलोड कर सके। तो चलते हैं, मिलते हैं अगली को नई रेसिपी के साथ। तब तक आप हमें ढेर सारे कमेंट और लाइक करते रहिए और एक बार इसकी ट्राई ज़रूर करें। तो चलते हैं, bye, take care, thank you.